तो एक बारे फिर स्वागत आपका मारे चैनल पे और मेरा नाम एविनित मेरा आप देख रहो देशी टक तो आज का जो टॉपिक है वो है कि आप अपने फोन को कैसे तेज कर सकते हो जो की हैंग होता है और जो की शुरूर चलता है तो मैं आपको यह बता दूँ कि आपका फोन हेंग क्यों करता है तो आप ज्यादा दर फोन हैंग करते हैं 1GB RAM वाले या 2GB RAM वाले तो 1GB RAM वाला फोन में बात करता हूं कि आप जो 1GB RAM वाला फोन होता हु उसकी उसमें से तो आपका जो RAM होती वो आप 708 sonday भर देते हो यह जैसे बता कि आपका phone hang करेंगा, मैं उन फोनों की बात नहीं कर रहे हुग, जो बनते हैंग होने के लिए जैसे कि आप कोई brand है, जैसे कि iCall हो गई, या फिर तलकॉन ऐसी पता नहीं कोई brand है, जैसे कि यह बना जिती है, phone hang होने के लिए बनाती है, कि और जैसे कि Micromax है Samsung Samsung का फोन हमेसा ख्लेम किया था कि Samsung का फोन हैंग करता है तो वो इसी वज़े से हैंग करता है क्योंकि आप उसमें space और उसकी RAM भर देते हो और जो 2GB RAM वाला है वो भी आप उसमें भी चीज करते हो कि आप उसमें खुब सारी उसकी RAM भर देते हो और इंटनले स्टोरेज भी उसकी खुब वीडियो और आडियो से भर देते हो तो आज मैं बताने वाला हो कि आप कैसे इस problem को दूर कर सकते हो और जो आपका phone slow चलता है वो भी एक hanging problem में उसे भी कैसे दूर कर सकते हो तो सेटिंग से उसके करने के बाद आपका phone slow चलने से बहुत ही तेज चलेगा जिससे कि आपको hanging कि पताने चलेगे तो आइए चलते है अपने mobile screen की तरफ तो आज मैं इस phone में आपको बताने वाला हो कि hanging problem कैसे दूर कर सकते हो तो मेरे पास Lava Z60 model है आप देख सकते हो कि यह Lava Z60 है जो कि थोड़ा बहुत होता है ज्यादो नहीं होता लेकिन थोड़ा बहुत होता है तो इसको मैं इसका lock होलता हूँ इसको देखें लॉग होने में बहुत ही time लेका रहा है इसी छोटी बातों से आपका phone hang होता है आप देख सकते हैं मैं जैसे कोई app खोलता हूँ जैसे मैं play store देखें आप किता time लग रहा है इसी नहीं छोटी बातों से आपका phone hang होता है तो simply आज मैं इसकी hanging problem दूल करने के एक trick बता रहा हूँ तो आपको क्या करना है जाना आपको अपनी setting में और setting में जाने के बाद आपको सबसे आखरे में आपको about phone मिलेगा और about phone में जाने के बाद आपको देख ली सकते model's cut Z60 RAM 1GB है और about phone जाने के बाद आपको एक bold number मिलेगा इसको कई बाद टैप करने के बाद आपका एक developer option खोल जाएगा setting में back करने के बाद आपको setting में developer option मिल जाएगा developer option में आपको जाने के बाद इस option को आपको on करना है यार क्या हो रहा है इस option को आपको on करना है और on करने के बाद आपको यहाँ पे एक नीचे settings मिलेगी जैसे की transition animation scale तो यह जो animation होती जो time होता वो आपके phone में ज्यादा लगा रहता है तो one लगा रहता है इसको simply आपको आपको हर तीन आपको इसमें option मिलेंगे तीनों को आपको इसमें off करना है और इसके बाद off करने के बाद आपका phone आपको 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 अपको अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ है तो लाइक करना ना भूलें और घंटे वाल इकन जरूर दमाए तो सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलना और लाइक कर देना